तो आज के हमारी इस क्लास में हम VBA माइक्रो Programming पे बात करेंगे do While Loop के बारे में। हमने फोर इफ को पढ़ा, फोर के जो दोनों पार्ट था, फोर एंड फोर ईच, दोनों को हमने पढ़ लिया है। हम do While Loop की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जानने, बोलिए।
सर सर आज फॉर्म का कुछ होने वाला था ना सर, या कल का ही कंटिन्यू होगा?
नहीं नहीं, पहले do While Loop करेंगे, उसके बाद प्रोजेक्ट था, हमने प्रोजेक्ट बताया था।
अच्छा।
यूजर फॉर्म के लिए हो सकता हो तो कल या शाम में होगा, तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। तो यहाँ पे देते हैं subject R R bracket open close. तो जैसे कि मान लीजिए अब यहाँ पे एक बार, अ, डुअल स्क्रीन करता हूँ। यहाँ पे हम देते हैं कि फोर आई इक्वल चले वन टू टेन, फिर यहाँ पे नेक्स्ट आई, और हमने यहाँ पे लिख दिया सेल्स, सेल्स में I row and one column dot value equal to हमने आई कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा एक से दस तक आ गया, आ गया ना सर।
हम्म।
अब इसी में इस तरह कंडीशन बने कि कॉलन ए में जहां जहां हमें कॉलन ए में जहां जहां वैल्यू हो उसके सामने बी कॉलन में 500 टाइप कर दें। हमें नहीं पता कि कितना है, हमें नहीं पता कि कहां से स्टार्ट है कहां से खत्म है। हमारे पास एक कंडीशन है कि कॉलन बी के अंदर जहां जहां भी नंबर्स है उस पे क्या करें, बी कॉलन में 500 टाइप कर दे। तो इस, इस केस में हम do While Loop लगाते हैं जब हमारे पास कोई स्टार्टिंग एंडिंग नहीं, हमारे पास एक कंडीशन होता है। क्या होता है? एक कंडीशन। तो यहाँ पे हम देंगे लूप, यहाँ पे देंगे पहले सबसे पहले तो हम देते हैं dim r as a long और आर इक्वल टू वन, ये डिफाइन करना पड़ेगा। Then do while हमने यहाँ पे दिया सेल्स, सेल्स में हमने बोला कि r comma one is not equal to zero, then, then sorry, इसमें then नहीं होता, माफ कीजिएगा, then sales, sales में हमने दे दिया कि r row and two column dot value equal to 500 और r equal to r plus one, क्योंकि यहाँ i की तरह इंक्रीजमेंट नहीं होती है। और इसको लूप से क्लोज करते हैं। किससे क्लोज करते हैं? लूप से। अब चलिए इसको एक बार रन करके देखते हैं।
500 आ गया। आपने देखा हमने कहीं भी स्टार्टिंग एंडिंग नहीं दी, हमने सिंपल सा हमने बोला एक एक करके चेक करते जाओ, जहां ही जैसा जहां भी इसको ब्लैंक मिला हमारा लूप वहीं पे रुक गया, क्योंकि हमने बोला कि तब तक चलते रहो जब तक नॉट इक्वल टू जीरो। तो do While Loop समझ में आया आपको?
सर और एक बार समझिए।
चलिए इसमें आपको एक do while के जगह पे एक, एक और चीज बताते हैं यहाँ पे। जैसे हमने यहाँ पे एक और हम यहाँ पे बता दिए सब्जेक्ट वन, अ, टू देते हैं। मान लीजिए कि हमने एक इनपुट बॉक्स लेना है हमें, ठीक है, तो डिम, अ, एन एज ए हमने कर दिया स्ट्रिंग, और यहाँ पे हमने बोला, अ, यहाँ पे do while n is not equal to blank, और फिर हमने बोला कि n equal to input box enter name, और फिर यहाँ पे लूप। अब इसको रन करते हैं, ओ सॉरी यहाँ पे इक्वल होगा, फ़र्स्ट टाइम में तो एन ब्लैंक ही होगा ना, तो स्टॉप हो गया। यहाँ देखिए अब मैं इस इनपुट बॉक्स में जब तक नाम नहीं टाइप, टाइप करूंगा तब तक मेरा इनपुट बॉक्स यहां से नहीं हटेगा। ओके कैंसिल कुछ भी कर लीजिए। जब मैं यहाँ पे डालूंगा पूजा, तो यहां आपने देखा कि जब तक मैं इसके अंदर कुछ टाइप ना करूं तब तक ये हटेगा नहीं। अब मैं टाइप कर देता हूं, ओके करता हूं, हट जाए।
हम्म।
अब समझिए क्या है, अगर मैं इनपुट बॉक्स डायरेक्ट डालूंगा, मतलब कि मान लीजिए कि मैं यहाँ पे subject R R underscore six bracket open close, और यहाँ पे मैंने बोल दिया कि n equal to input box, और यहाँ पे हमने डाल दिया एंटर नेम। तो अब क्या होगा कि मैं चाहता हूं कि भाई चेक करें कि अगर इसने इसके अंदर इसने डाला है कि नहीं डाला है, इसके अंदर इसने फीचर्स डाला है कि नहीं डाला है, मतलब नाम डाला है या डाला है, या फिर जो भी कंडीशन, पासवर्ड हो गया, नाम हो गया, आ, या करेक्ट वैल्यू हो गई, एनीथिंग। तो अगर वो करेक्ट नहीं डालता है तो ये इनपुट बॉक्स फिर से अपीयर हो जाए। बात समझे?
ओके।
ये तब तक अपीयर होता रहे जब तक जो निर्धारित वैल्यू है वो ना डाल दे।
समझे? चाहे वो वैल्यू हो गई या कोई पासवर्ड टाइप का हो गया या कोई करेक्ट वैल्यू हो गई, एनीथिंग जो कंडीशन आप डालना चाहते हैं।
हुँ।
तो क्वेश्चन यह है कि अगर इस कोड को, जो कोड दिख रहा है इसको अगर हम लूप में डालेंगे, फॉर लूप में डालेंगे, तो हमें क्या पता कि यूजर कितना बार गलत एंट्री करेगा। बात समझे?
हुँ। हुँ, हुँ।
हमें नहीं पता ना सर,
जी, जी।
इसलिए हमने यहाँ पे लगाया लूप। हमने बोला कि भाई जब तक n इक्वल टू ब्लैंक है तब तक इनपुट बॉक्स को अपीयर करते रहो। समझ में आया कि जब तक n इक्वल टू ब्लैंक है तब तक इनपुट बॉक्स को अपीयर करते रहो, और जैसे ही ये कंडीशन फॉल्स होगी वाइल जो है अपनी कंडीशंस को, अपनी लूप को खत्म कर देगा।
जी।
अब समझ में आया While Loop?
जी, अच्छा सिर्फ़ ये लूप लिख दिया आपने नीचे तो वो उसको चलाता रहेगा।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। जैसे फोर में नेक्स्ट होता है ना, फोर में नेक्स्ट होता है तो डू वाइल के अंदर लूप होता है।
ओके। ओके।
समझे कि डू वाइल कंडीशंस, अपने कोर्स और लास्ट में कर दीजिए लूप। समझ गए?
समझ गया।
तो इसी तरह का एक और केस होता है डू अंटिल। तो do until and do loop दोनों सिमिलर है, बस कंडीशन चेंज हो जाता है। जैसे मैं यहाँ पे लिख दिया अंटिल, तो अंटिल क्या होगा कि अब जो है रन कीजिएगा तो रन यहाँ पे सॉरी गलत हो गया, टू नाम का है ना, यहाँ पे थ्री कर देता हूँ। हाँ, अब मैं इसको रन करता हूँ तो रन नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है ना सर? क्यों नहीं रन हुआ?
हुँ।
क्योंकि इसको अपोजिट कंडीशन चाहिए, वाइल का अपोजिट कंडीशन चाहिए कि डू अंटिल मैं तब तक करते हो जब तक कि नॉट इक्वल टू ब्लैंक है। अब आ गया सर, समझे?
ओके, हुँ, जी, जी।
तो दोनों जो है अपोजिट, मतलब कि ये समझिए कि डू अंटिल मतलब कि ये जब तक उसको ब्लैंक मिलता रहेगा तब तक ये चलाता रहेगा, ठीक है ना। तो जो वाइल में कंडीशन दे रहे हैं उसका अपोजिट कंडीशन अंटिल में होता है।
हुँ।
समझ गए सर?
जी।
अब इसके प्रोजेक्ट, इससे रिलेटेड प्रोजेक्ट समझते हैं। तो मैं अपने data शीट, एक data शीट ना यहाँ तैयार करता हूँ। मेरे पास एक फोल्डर है, दिख रहा है? इस फोल्डर में सात फाइल है, सत्तर भी हो सकते हैं, सात सौ भी हो जाते हैं, हो सकते हैं। इन सारे फाइलों का data मुझे data शीट के अंदर एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे कॉपी पेस्ट करवाना है। समझ गए?
जी, जी।
तो चलिए इसके बारे में देते हैं P R O underscore one bracket open close.
अब यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले कि dim F N file name as a string और फिर again F as a string और एफ इक्वल टू हमने बोला active work book dot name, जो फाइल में हम कोडिंग, जो फाइल में data पेश करेगा वहां पे, ठीक है। फिर यहाँ पे हम करते हैं F N equal to D I R. एक डायरेक्टिव फंक्शन होता है जो कि किसी भी फाइल के अंदर, फोल्डर के अंदर कोई भी टाइप के फाइल को यहाँ ढूंढ सकता है। जैसे हमने स्टार्ट और स्टार्ट कर दिया, या स्टार्ट डॉट एक्सएलएस कर दीजिए, जो भी एक्सटेंशन दे दीजिए, स्टार्ट और स्टार्ट कर दिया मतलब कि कोई भी फाइल, अगर एक्सटेंशन दे दीजिएगा तो उस पर्टिकुलर एक्सटेंशन के फाइल को ढूंढ के लिस्ट निकालेगा। और यहाँ पे फाइल टाइप दे दीजिए, तो मैंने बोला कि नॉर्मल फाइल। तो ये डायरेक्टिव फॉर्मूला क्या करेगा कि जितने भी फाइल है सारे लिस्ट को निकाल लेगा। बट एफ एन क्या है? एफ एन कोई एरे तो नहीं है, एफ एन एक क्या है, स्ट्रिंग है, तो एक बार में एक ही वैल्यू लेगा ना, क्या सर?
हम्म हम्म।
तो अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया रेंज ए पैंसठ हजार डॉट एंड डॉट एंड यहाँ पे दे दिया XLS up dot offset one comma zero dot value equal to equal to हमने कर दिया एफ।
जी।
दिख रहा है सर? तो ए ए रन कीजिएगा तो एक ही फाइल नेम दिया, तो मुझे दूसरा फाइल नेम के लिए वापस F N equal to D I R bracket open close और फिर वापस इसको हम पेस्ट करें और यहाँ पे अगेन एफ एन। तो आप देखिएगा अब यहाँ पे दो फाइल का नेम देगा। कितना फाइल का नेम देगा? दो फाइल नेम देगा। ऐसे ही आपको यहाँ पे एक बार और, तो मतलब जितना बार F N equal to D I R करेंगे उतने फाइल का नेम निकाल के वो अपने पास आपको देगा वन बाय वन। मतलब कि ये रीलोड कर system हो गया। क्या हो गया? रिलोड system. जैसे गन में रिलोड होता है ना, उस तरह से रिलोड system हो गया। हो गया रिलोड।
ओके। हम्म हम्म।
अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि हमें नहीं पता कि हमारे फोल्डर में कितने फाइल्स हैं, हमारे फोल्डर में दस भी है, बीस भी है, पचास भी है, तो ऐसे हम F N I D I फिर वैल्यू लेंगे तो दिक्कत हो जाएगी ना, क्या सर?
हम्म हम्म। जी जी।
तो यहाँ पे हम लूप चलाएंगे। क्या लूप चलाएंगे? लूप। अब यहाँ पे फोर लूप तो नहीं चला सकते क्योंकि फोर में तो स्टार्ट एंड चाहिए और हमें नहीं पता कि स्टार्ट कितना है और एंड कितना है, लेकिन हम लगाएंगे यहाँ पे do while, तो यहाँ देंगे F N is not equal to blank, क्योंकि जैसे ही फाइल का लिस्ट DIR के पास खत्म होगा वो क्या करेगा कि आपके system पे यहाँ पे जैसे खत्म होगा ऐसे ही यहाँ पे क्या शो करेगा, वो एफ एन के ऊपर ब्लैंक स्टोर कर देगा। क्या स्टोर कर देगा? ब्लैंक। और जैसे ही इसको ब्लैंक मिलेगा वाइल अपना लूप को क्लोज कर देगा। तो यहां देखिए कि एक बार मैंने क्लिक किया और क्लिक करते आपके सामने सारे फाइलों का लिस्ट आ गया। अब सात फाइल हो या सात सौ फाइल हो, ये आपका लूप जो है do while loop पूरा फोल्डर में से फाइल लिस्ट निकाल के दे देगा। लेकिन मुझे फाइल का लिस्ट नहीं चाहिए, हमें तो उसकी data चाहिए। तो data निकालने के लिए अब मैं इस लाइन को कर देता हूं डेड, क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है। data निकालने के लिए पहले हमें उस फाइल को ओपन करना होगा। तो यहाँ पे लिखते हैं कि वर्क बुक्स डॉट ओपन। अब ओपन कहाँ से करना है, तो पाथ तो हमें पता है, तो हमने अपना फोल्डर का पाथ ले लिया कि इस पाथ में और इसके साथ एन परसेंट हम दे देते एफ एन, क्योंकि एफ एन पे ही तो फाइल नेम है one dot X L S two dot X L S, तो फाइल को ओपन करेगा।
हम्म।
फिर पहली शीट्स पे जाएगा, हमें पता है कि सबसे पहले शीट पे data है, शीट का नाम पता नहीं है, तो पहले शीट डॉट सेलेक्ट, उसके बाद फिर क्या करेगा, रेंज, रेंज में ए पैंसठ हजार dot N XLS up dot, up नहीं होगा माफ कीजिएगा, करेंट रीजन होगा यहाँ पे, current region dot copy, current region में क्या करेगा, कॉपी कर लेगा। उसके बाद पेस्ट कहाँ करना है, तो पेस्ट करना है रेंज, रेंज में ए पैंसठ हजार dot and XLS up dot offset one comma zero dot paste special. लेकिन कहाँ, तो data शीट्स के अंदर, शीट्स data, किस फाइल के, क्योंकि दो फाइलों पे काम कर रहा हूं ना मैं, एक जो हमने ओपन किया है, एक जहां पेस्ट करना है, तो हमें उस फाइल का पाथ जो कि फाइल नेम का है एफ एन के ऊपर है, कहां पर है सर, एफ एन के ऊपर।
जी। हम्म हम्म। F.
अब मैं एक्टिव वर्कबुक डॉट नेम कर दूं या फिर मैं ए भी कर सकता हूं सेट, यहाँ पे स्ट्रिंग ना लेके मैं ले लेता हूं एज ए वर्कबुक, और यहाँ पे हम करते हैं सेट कि set F equal to active workbook. अब सर यहाँ भी एक्टिव लगा दे, नहीं, फाइल ओपन हुई है तो एक्टिव वर्कबुक चेंज हो गया, समझे?
ओके।
तो यहाँ पे हम कर देंगे एफ डॉट, ठीक है। उसके बाद जिस फाइल को हम यहाँ ओपन किए हैं उस फाइल को करेंगे क्लोज, लेकिन उससे पहले करना होगा application dot cut copy, cut copy mode false, जो एस्केप मारते घूमता रहता है वरना बीच में आ जाएगी प्रॉब्लम, समझे? और उसके बाद यहाँ लिखेंगे वर्क बुक्स और इसके अंदर एफ एन, क्या करेंगे एफ एन डॉट क्लोज, और हमें कुछ सेव नहीं करना है इसलिए कर देते हैं फॉल्स।
Okay.
अब चलिए इसको एक बार हम रन करके देखते हैं। ये क्या फोन कर रहा हूं? एक मिनट, एक मिनट सर, हेलो।
हम्म, हम्म।
तो यहाँ इसको रन करते हैं एक बार। पेस्ट कहाँ किया है इसने?
ये बुक नेम है ना, वर्क।
एक मिनट, इसी के अंदर पेस्ट तो नहीं कर दिया इसने? नहीं, इसके अंदर तो पेस्ट नहीं किया। कोई और फाइल ओपन था क्या? अच्छा, इसको एफ एक एक करके रन करके देखते हैं क्या है। कोड तो सब कुछ सही है। एक्टिव वर्कबुक कौन आ गया यहाँ पे, देखिए तो। क्या है?
ओपन किया, सी टू वन सेलेक्ट किया, इंटायर data को कॉपी किया। एक मिनट, एक कॉपी ही नहीं कर पा रहा है, अब समझ में आया, देखिए कॉपी ही नहीं हुआ। आ, ए ओ समझ गए, यहाँ पे ए वन होगा, ये प्रॉब्लम थी सर, समझे?
पेस्ट स्पेशल लिखा है। कॉपी। क्या ए वन के?
हम ए पैंसठ हजार कॉपी कर रहे थे करंट रीजन से, तो कुछ data था ही नहीं नीचे जाके,
ओ, नीचे कोई था नहीं ओके।
समझ गए ना? ये तो data में जाके एक पैंसठ हजार डॉट कॉपी कर रहा है ना सर।
हम्म हम्म हम्म।
अब परफेक्ट कर रहा है, पेस्ट लिख रहा है यहाँ पे।
हम्म हम्म।
तो इसने क्या किया, एक फोल्डर के अंदर जितने भी फाइल्स थे सारे फाइल्स की data कॉपी पेस्ट कर दिया। समझ गए?
हम्म, हम्म।
क्लियर है?
अ, सर अ, एक ही फाइल एक ही फाइल में से किया ना कॉपी उसने?
नहीं, कई सारे फाइल्स फोल्डर के अंदर ही फोल्डर, कई सारे फाइल्स।
या पूरे फोल्डर? अच्छा। हाँ ओके। हम्म।
रिकॉर्डिंग तो मैं भेजता हूँ ना, देखिएगा तो समझ में आ जाएगा।
और अगर इसमें से बार बार इसने वो लिया है हेडिंग हेडिंग नहीं लेनी है
हेडिंग, हाँ तो वो
सर।
हमें खाली।
हेडिंग डिलीट डिलीट करने डिलीट करना पड़ेगा हेडिंग, इसके बारे में आगे बात करेंगे। इसको आप कीजिए ना, सारे काम हम ही करते हैं सर।